अस्सलाम वालेकुम this is me director Mariam Sabir from Oriflame Pakistan. जी तो आज हम सीखेंगे कि सिक्स परसेंट कंसल्टेंट्स जो हैं वो अपनी एक मंथ में oriflame के साथ कितनी अर्निंग जो है वो ले सकती हैं अगर वो अपना टारगेट कंप्लीट करती हैं। और जी हमने अपना टारगेट रखा है सिक्स सेवन फिफ्टी बी पीज़ का, सात सौ पचास ग्रुप बी पीज़ के साथ अगर आप अपना टाइटल वाइंड अप करती हैं तो आप कितना जो है वो अर्निंग कर सकते हैं। देखिए आपका ग्रुप बी पीज़ ऊपर नीचे हो सकता है, उसके हिसाब से ही आपकी कमीशन वेरी करेगी। ये जस्ट एक रफ स्केच है जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आप लोगों की बीपी रेट इससे सेपरेट सेपरेट डिफरेंट डिफरेंट होंगे तो डेफिनेटली आपकी कमीशन भी उसी हिसाब से चेंज हो रही होगी। अब हम बात करते हैं कि हमारे पास टोटल कितने मेंबर्स हैं। हमारे पास यहाँ पे चार मेंबर्स हैं जिनके साथ हम अपना टाइटल वाइंड अप करेंगे विद सेवन फिफ्टी ग्रुप बीपीज। आपको पता है सिक्स परसेंट कंसल्टेंट जो हैं उनका परसेंटेज डिस्काउंट होता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स। अगर कोई नाइन परसेंट कंसल्टेंट है तो उसका परसेंटेज डिस्काउंट होता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन। अगर कोई थ्री परसेंट कंसल्टेंट है तो उसका है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री। अच्छा, ये क्या होता है? देखिए फार्मूला है जो कि बिजनेस कैलकुलेशन में इस्तेमाल होता है, वो है ग्रुप बिजनेस पॉइंट्स जो पूरी टीम से हमें आ रहा आ रहे होते हैं अपने टाइटल पे, multiply by sixty three multiply by percentage discount. अब परसेंटेज डिस्काउंट क्या है? परसेंटेज डिस्काउंट वो है जो आपके टाइटल पे आपका, मतलब कि फॉर एग्जांपल मैं सिक्स परसेंट पे हूँ तो मेरा क्या है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स, ठीक हो गया। इसी तरह अगर मैं नाइन परसेंट पे हूँ तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन, इसी तरह ये वेरी करता है। अब सिक्सटी थ्री क्या है? सिक्सटी थ्री हमारा है जी बिजनेस वॉल्यूम। ये कंपनी की तरफ से फिक्स्ड है, इसको हम ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे। एक बीवी मतलब वो कहते हैं कि सिक्सटी थ्री के बराबर है और बीवी का मतलब है बिजनेस वॉल्यूम। ओके जी, अब हमें पता चल गया टारगेट क्या है, हमें पता चल गया फार्मूला क्या है, हमें पता चल गया है कि जी हमारे टोटल जो है वो सॉरी बीवी क्या है। अब हम देखेंगे जो चार लाइन्स हैं डिफरेंट डिफरेंट, उससे हमें जो कंपनी की तरफ से कमीशन आ रही है वो किस तरीके से आ रही है। पहले हम काउंट करेंगे फर्स्ट लाइन को। फर्स्ट लाइन जो हमारी है, फर्स्ट मतलब चार लाइन्स का मतलब है डायरेक्ट चार मेंबर्स, ठीक हो गया, पर्सनल मेंबर्स, ठीक है, आप उनकी स्पॉन्सर हैं डायरेक्ट। अब पहले मेंबर की अगर बात करें तो वो कर रहा है अपने hundred personal business points complete. और एक चीज़ मैं इंपॉर्टेंट यहाँ पे सॉरी भूल गई, ठीक है, वो ये है कि अगर आप सिक्स परसेंट कंसल्टेंट हैं तो आपको पता है कि आपको minimum hundred business points complete करने हैं ताकि आप कंपनी से कमीशन ले सकें। इससे ज़्यादा अगर आप कर लेते हैं that's well and good, but minimum hundred B Ps आपको कंप्लीट करने ही करने हैं, ठीक हो गया। अब हम बात करते हैं फर्स्ट मेंबर की। फर्स्ट मेंबर जो कि हंड्रेड बी पीज़ कर रहा है उसका कोई टाइटल नहीं है, इसका मतलब है उसका परसेंटेज डिस्काउंट क्या है, कुछ भी नहीं, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो। तो फॉर्मूले के हिसाब से जब आप हंड्रेड को मल्टीप्लाई करोगे सिक्सटी थ्री से और उसको मल्टीप्लाई करोगे zero point zero six minus zero point zero zero, यहाँ पे zero point zero six minus zero point zero zero लिखना था और उसके इर्द गिर्द ब्रैकेट है तो वो ब्रैकेट बाहर लगी, सो बट आपको समझ आ रही होगी। मतलब hundred hundred multiply by sixty three multiply by zero point zero six में से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो निकाल देने के पीछे क्या बचता है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स। तो टोटल आप जब इसको कैलकुलेटर पे कैलकुलेट करोगे आपका कमीशन बनेगा three hundred and seventy eight. So this is the commission जो कि आपको पहली लाइन से मिल रहा है, वो उस लाइन से जिसका कोई टाइटल नहीं है लेकिन वो मेंबर आपकी हंड्रेड बी पीस कंप्लीट कर रही, ठीक है।
इसके बाद हम बात करते हैं सेकंड मेंबर की, जो कि थ्री परसेंट टाइटल कर रही है टू फिफ्टी ग्रुप बी के साथ, मिनिमम दो सौ पचास। अगर आपका मेंबर जो यहाँ पे डिफरेंट बी के साथ थ्री थ्री परसेंट टाइटल करेगा तो डेफिनेटली आपकी कमीशन भी वेरी करेगी। अब इसका फॉर्मूला क्या होगा, दो सौ पचास को आप मल्टीप्लाई करोगे सिक्सटी थ्री से बीवी, ठीक है। उसके बाद आप मल्टीप्लाई करोगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री, क्योंकि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स में से जब आप माइनस करोगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री तो क्या बचेगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री, ठीक हो गया। आपने अपने परसेंटेज डिस्काउंट में से माइनस करना होता है मेंबर के डिस्काउंट को, तो यहाँ पे आपका जो कमीशन बन रहा है थ्री परसेंट वाली लाइन से वो बन रहा है फोर सेवेंटी टू। इसी तरह अगर आपकी नेक्स्ट लाइन हम देखें जो कि थ्री परसेंट पे है, आ, उसका कोई टाइटल नहीं है, वो fifty group B Ps personal business points बना रही है। फिफ्टी को मल्टीप्लाई करें सिक्सटी थ्री से, उसका कोई टाइटल नहीं है तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स में से माइनस करें ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो तो क्या बचता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स। तो इस लाइन से आप जब कैलकुलेट करोगे तो कमीशन बनेगी वन हंड्रेड एंड एटी नाइन। अब हम नेक्स्ट लाइन की तरफ मूव करते हैं जो कि है फोर्थ लाइन। ये हम भी थ्री परसेंट टाइटल कंप्लीट करी है और ये यहाँ से दो सौ से लेकर दो सौ पचास लिखा हुआ है, लेकिन काउंट में टू फिफ्टी ही कर रही हूँ। दो सौ पचास को सिक्सटी थ्री से मल्टीप्लाई करें, इसका टाइटल है थ्री परसेंट, यानी कि अपने टाइटल में से माइनस कर दें मेंबर के टाइटल के परसेंटेज डिस्काउंट को, तो क्या बनेगा zero point zero three, zero point zero six minus zero point zero three which is equal to zero point zero three. तो आपका टोटल कमीशन कितना बना फोर सेवेंटी टू, जब आप कैलकुलेट करोगे कैलकुलेटर से। ये है जी आपकी वो कमीशन जो कि आपको चारों लाइन से मिल रही है, वो बन रही है सिक्स परसेंट टाइटल पे एक हज़ार पाँच सौ ग्यारह रुपीज़। ये तो सिर्फ कमीशन है और ये डिफरेंट भी हो सकती है according to your group P P rate. अब एक और बहुत चीज़ इंपॉर्टेंट है, वो ये है कंपनी की तरफ से आपको हर मंथ सेल्स एक्शन मिल रहे होते हैं। कोई भी पर्सनल कोई भी मेंबर जब अपने पर्सनल हंड्रेड बी पीस कंप्लीट करता है तो आपको पता है कंपनी की तरफ से वो दो से तीन, एक तो लाजमी वो गिफ्ट ले लेता है। अब आजकल फिफ्टी बी पीस पे चल रहा है तो दो सेट अवेल कर लेता है। तो मतलब कि आप कंपनी की तरफ से अगर वो जो सेट्स हैं उनको सेल करते हैं तो वो प्रॉफिट अगर मिनिमम भी निकालें ना तो दो हज़ार तो निकाल सकते हैं। और इमीडिएट प्रॉफिट सौ बी पीस कर रहे हैं, हर प्रोडक्ट पे आपको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल रहा है। जब आप उसको सेल करते हो, आई डॉट पी का मतलब है इमीडिएट प्रॉफिट, तो आप तकरीबन सौ बी पीस पे पंद्रह सौ तो मिनिमम आप इमीडिएट प्रॉफिट कमा ही लेते हो। और अगर आपकी जो दोनों मेंबर्स हैं इन्होंने फर्स्ट मेंबर यानी कि मंथ में ज्वाइन किया है और ये अपने three three percent title open कर रही हैं, तो आपको पता है एंटरप्रेन्योर बोनस आपको दोनों की तरफ से हज़ार हज़ार आएगा, जो कि टोटल कितना हो गया दो हज़ार। मेरे नज़दीक अगर मैं इस कैलकुलेशन को पूरी को आप लोगों को दिखाऊं तो मेरे नज़दीक एक सिक्स परसेंट कंसल्टेंट जो है वो पाँच हज़ार से छः हज़ार अर्न कर सकता है और इससे ज़्यादा भी कर सकता है, इससे कम भी कर सकता है अकॉर्डिंग टू द वर्किंग, क्योंकि ये नेटवर्क मार्केटिंग है। जितनी आपकी लाइंस होंगी, जितनी आपकी मेंबर्स होंगी, जितनी आपकी टीम होगी, जितनी आपकी डायरेक्ट पर्सनल लाइंस होंगी, उतनी आपकी टीम स्ट्रॉन्ग होगी। टीम स्ट्रॉन्ग होगी तो आपकी जो है वो कमीशन भी स्ट्रॉन्ग होगी। ठीक हो गया। आई होप कि आप लोगों को समझ आ गया होगा। टीम बनाएं अच्छे, अगर आपने कमीशन लेनी है, अच्छी हेल्दी कमीशन लेनी है तो आपको अपनी लाइंस भी हेल्दी बनानी होंगी। ठीक है। इसके अलावा ये कि अपनी टीम वर्क पे फोकस करें और आई होप कि आप लोगों को वीडियो से सीखने को मिला होगा और आप अपनी लाइंस को आज ही बैठ के देखें कितनी लाइंस हैं, उसके अकॉर्डिंग आप देखें कि आपकी कितनी कमीशन बनती है। और कंपनी की तरफ से आपको कितने बोनस बन सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा बोनसेस you know gain करने की कोशिश करें। आपको भी पता है कि एंटरप्रेन्योर बोनस, स्पीड बोनस दोनों चल रहे हैं, सो फ़ायदा उठाएं और अपनी अर्निंग को जितना बढ़ा सकते हैं उतना बढ़ाएं, क्योंकि ये बिज़नेस है। बिज़नेस में आपकी अर्निंग, नेटवर्क मार्केटिंग में आपकी अर्निंग आप पे डिपेंड करती है कि आप कितना अर्न कर सकते हो, ठीक है। सो आई होप कि आप लोगों को इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। सिक्स परसेंट कंसल्टेंट्स जो हैं वो अपनी आप कैलकुलेशन आज ही बैठ के सीखें, ताकि उनको पता हो कि वो अपने you know Title पे कितनी अर्निंग कर सकती हैं। आपको पता है अगर ये आपका ग्रुप बी पीरियड नौ सौ तक जाता है, हज़ार तक जाता है, तो आपकी यहाँ पे अर्निंग भी पाँच नहीं छः हज़ार से आठ हज़ार तक जा सकती है, ठीक है। डिपेंड करेगा कि आपकी लाइंस कितनी है। यहाँ पे चार लाइंस हैं, अगर आप इसकी जगह पाँच कर लें तो आप देखेंगे कि आपका बीपी रेट कितना मैसिवली चेंज होगा और आपका सिमिलरली आपका कमीशन भी उसी तरह से इंशाल्लाह बढ़ेगा। सो आई होप कि आप लोगों के लिए वीडियो जो है वो बहुत हेल्पफुल रही होगी। मुझे इजाज़त दें, अपना ख्याल रखें और जो है वो सक्सेसफुल होने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, अच्छी कमीशन लेने के लिए भी आपको जो है वो सीखना पड़ेगा काम को। Learning is earning, focus on your learning, ठीक है। मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।